हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका Nayan Singh physiotherapist. कमर का दर्द यानी कि पैर से, पैर के पीछे हिस्से से जो है नीचे तक दर्द जाता है कमर से लेके, यानी कि इसके कारण जो आपको कमर में दर्द होता है, आपकी नस दब रही है, कंप्रेशन आया है, एमआरआई में ऐसा कुछ लिखा है कंप्रेशन या फिर disc bulge की प्रॉब्लम है, तो इस कंप्रेशन की वजह से आपको जो पेन हो रहा है, नस दब रही है कमर की, तो इससे आप बिल्कुल आसानी से निजात पा पाएंगे। तो कौन सा तरीका है, मैं आपको ऐसे कुछ मेथड आपको बहुत सारी एक्सरसाइजेस करके दिखा दूंगा इस वीडियो में, जो कि वीडियो बहुत छोटा ही है लेकिन आपको बहुत जल्द ही समझ में आ जाएगा। तो वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखना, तो वीडियो को पूरा देखना। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन के साथ ऑल पर प्रेस कीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही यूजफुल कंटेंट बनाते रहते हैं। फ्रेंड, आपको disc bulge की प्रॉब्लम है या फिर आपको कंप्रेशन हो रहा है कमर में, तो आप इस वीडियो को सही से देखना, बिल्कुल सही से स्टेप बाय स्टेप करना, कोई भी मिस्टेक मत करना। अगर कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में आवश्यक बताना, मैं आपको रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। तो इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पे, फेसबुक को फॉलो कर लीजिए, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
देखिए, पहली एक्सरसाइज है जो कि बहुत ही ज़्यादा इजी है और बहुत ही ज़्यादा आसानी से आप कर सकते हो। जैसा मैं वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ, ये आप घर पे भी कर सकते हो। तो घर पे आपके लिए इसके लिए लेना है एक फोल्डिंग। फोल्डिंग नहीं हो तो कोई आपका कोई तखत हो सकता है या फिर कोई ऊंचा टेबल हो सकता है, उस पर आप इस तरह से कर सकते हो। इस तरह से करने के लिए आपको नीचे कोई कुशन लगा लेना है जिससे कि पेट पे ज़्यादा दबाव ना पड़े। इसके लिए साइड से आपको हिप जो है आपके पीछे से वो थोड़ा सा आपको नीचे की साइड लटकाना है। तो फोल्डिंग थोड़ा नीचा हो रहा था तो इसलिए मैंने नीचे कुशन की जगह मैंने आपको एक ब्लैंकेट जो कि आपको लगा रखा है, ये मैंने लगाया है। इसको करने के लिए क्या है कि इसमें अब पेट पे भी कोई दिक्कत नहीं होगी, दबाव नहीं पड़ेगा ज़्यादा, और स्ट्रेच अच्छा खासा आएगा, खिंचाव भी अच्छा आएगा, जिससे कंप्रेशन जो है आ, कम होगा। तो decompression होगा, तो decompression तभी होगा जब आपका खिंचाव पड़ेगा। तो आप नीचे की साइड हल्के हल्के शुरुआती में पहले जहाँ मैं लेटा हूँ इस तरह से लेटना है, फिर जो है पीछे की साइड में आपको हल्का हल्का सा जो है मेरी तरह कॉपी कर लेना है जैसे मैं कर रहा हूँ। तो देखिए पहले ये स्टेप्स को पूरा कर लेते हैं जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो मैं थोड़ा सा ये जो है लेग्स को ना, लेग्स को थोड़ा नीचे लटकाया है मैंने, तो वो ज़मीन में थोड़ा सा टच होने लगा था, तो वो आपको टच नहीं करना, हो सके तो नीचे छुट्टा छोड़ देना, इसे कहते हैं ना ढीला, मुफ्त, फ्री, फ्रीडम, उस तरह से। अब आप देख सकते हो मैं हल्के हल्के पीछे की साइड इसीलिए बढ़ रहा हूँ क्योंकि अब पीछे से जो है ना खिंचाव ज़्यादा अच्छा आता रहेगा। हल्के हल्के, एक साथ नहीं करना, हल्के हल्के थोड़ी थोड़ी देर बाद, आधा आधा एक एक मिनट बाद जो है आपको खिंचाव के लिए पीछे की ओर थोड़ा थोड़ा शिफ्ट होते जाना है। इससे आपका जो है decompression होगा। जो आपके कंप्रेशन आया लंबर में L four, L five and S one की जगह पे कहीं भी एम आर आई में, वो आपके काम होगा। नंबर चलते हैं स्टेप सेकंड की तरफ।
तो ये एक्सरसाइज आपके लिए बहुत बेहतर है, अच्छे से परफॉर्म कर सकते हैं आप अगर आप जेंट्स हैं तो। और हो सकता है लेडीज़ को थोड़ा प्रॉब्लम हो या फैटी लोगों के लिए थोड़ा ज़्यादा प्रॉब्लम हो, इसके लिए आपको एक स्टूल रखना है और ज़मीन पे आपको इस तरह से साइड से हो जाना है। याद रहे बीच में ज़्यादा कर्व नहीं करना है, यानी कि स्पाइन में, और सिंपल सा नीचे की ओर खाली हमको जो है झूल जाना है। और आपको देख सकते हो जिस तरह से मेरे हिप या बटक को देख सकते हो मेरी कहाँ पर है, इसी तरह से सेम करना है। ये भी बहुत आसानी से आप कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको इसमें थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन वो वाली बहुत ईजी रहेगी, तो उसको भी कर सकते हैं। लेकिन ये सेकंड स्टेप है, इसमें आपको करने के बाद आपको अच्छा खासा पीछे खिंचाव आएगा और आपको जो है आप अच्छे से कर पाएंगे। तो ये भी जो है दो से तीन मिनट आप आसानी से करें इसको, और कोई दिक्कत होती है ज़्यादा तो आप इसको जो है अवॉइड कर सकते हैं। अगर करने में आपको इजी नहीं हो पा रहा है तो आप इसको स्टॉप कर सकते हैं, लेकिन मैंने आपको बहुत ही सिंपल तरीके से समझाया है कि आप इसको परफॉर्म कर ही सकते हैं। तो और अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत आ रही है तो मैं अभी आपको आगे जो और स्टेप्स दिखाता हूँ, कई तरह से आपको एक्सरसाइज दिखाऊंगा, उनको आप फॉलो कीजिए। इसकी जगह आप वो भी कर सकते हैं। अगर आप इसी को नहीं करेंगे तब भी चलेगा, लेकिन उन स्टेप्स को पूरा कर लेंगे तो आप ये जो है आ, कंप्रेशन की प्रॉब्लम से, समस्या से निजात पा पाएंगे। आ, तो आपको जो कंप्रेशन आ रहा है एल फोर एल फाइव पे रेडिएटिंग पेन हो रहा है लेग में, तो वो लेग का पेन जो हल्के हल्के आपको कम हो जाएगा और आप देखेंगे ऐसे करने से आपको थोड़ा सा आराम जो है करते ही मिल जाएगा। और आपको आराम मिलता है तो वीडियो को कमेंट में आइए और वीडियो में कमेंट में कमेंट ज़रूर करना, या आप अभी लाइव ऐसा कर सकते हो वीडियो के साथ, जो कि आप जो है एक स्टूल लीजिए और इस तरह से आप करके आवश्यक बताएं कमेंट सेक्शन में कि आपको रिलीफ मिला या नहीं मिला, तो आपको इंस्टेंट जो है थोड़ा बहुत रिलीफ ज़रूर मिलेगा। तो अब चलते हैं सेकंड थर्ड की तरफ। तो थर्ड में आप देख लीजिए किस तरफ से कर रहा हूँ, स्टूल वही है लेकिन थोड़ा सा मैंने पोजीशन चेंज किया है। उस वाली पोजीशन में मेरा जो सेकंड स्टेप था उसमें मेरा जो लेग्स ऊपर थी और आगे से मेरा जो है स्पाइन नीचे की साइड में था। अब इसमें जो है स्पाइन ऊपर की साइड है स्टूल पे और लेग्स मेरे नीचे की साइड हैं। तो आप समझ सकते हैं कि मैं किस तरह से एक्सरसाइज आपको परफॉर्म कराने की कोशिश कर रहा हूँ कि पहले उस तरह से स्ट्रेच आया था स्पाइन पे, अब इस तरह से आएगा आपका जो बटक नीचे की साइड जो है खिंचाव डालेगी, वजन पड़ेगा। और लेग जो है मैंने फ्रीडम इसलिए कर रखी है कि खिंचाव और ज़्यादा बढ़ जाएगा, लेकिन इसका मतलब ये है बिल्कुल भी नहीं है कि आप बटक को ज़्यादा टाइट कर लें। तो टाइट बिल्कुल भी मत करना, जैसे मैं आपको करके दिखा रहा हूँ सेम इसी तरह से करना। और आप ऐसे करेंगे तो आपको आसानी से मैं आपको बता रहा हूँ आप एक्सरसाइज कर पाएंगे और खिंचाव अच्छा खासा आपके लिए मिल पाएगा।
इसको करने के साथ साथ आप एक बात का और ध्यान रखें कि आगे जिस तरह से मैंने पकड़ रखा है, इस तरह से आप आगे से आप पकड़ लें तो आगे से थोड़ा टाइट करके ही पकड़ें, क्योंकि आपको जो है कोई दिक्कत ना हो। चलते हैं देखो फोर्थ एक्सरसाइज की तरफ। इसमें आपको हल्का सा देखो स्ट्रेच आ गया स्पाइन में, तो इसको मैंने हाथ आगे की साइड रख लिए है। ये एक्सरसाइज भी आपको जो है कंप्रेशन में बहुत ज़्यादा आराम देगी और शायद ही ऐसा वीडियो आपको कहीं यूट्यूब पे मिले या किसी ने ऐसा वीडियो बनाया हो। शायद अगर आपने आपने किसी का ऐसा वीडियो देखा हो तो कमेंट में बताइएगा, अन्यथा आप इस वीडियो को फॉलो तो कीजिए हीगा। तो फ्रेंड मैं आपको बता दूं, इस तरह से आप क्वेश्चन भी लगा सकते हैं, नीचे एक पिलो लगा सकते हैं और आप इस एक्सरसाइज को कर सकते हैं। तो इस एक्सरसाइज में काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। ये मैंने आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूनिक कंटेंट बनाने की कोशिश की है कंप्रेशन की, बिना कोई आपका टाइम वेस्ट किए। और मैं समझ सकता हूँ कि आप मेरी ये मेहनत को जो है समझ सकते हो और आप इस वीडियो को शेयर भी करेंगे और लाइक भी करेंगे। और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब तो कर ही देना। और बाकी मैं आपको आगे बताता हूँ और क्या-क्या करना है। तो इसको करने के लिए आपको जो है 20 से 30 रिपीटेशन आपको इस तरह से कर लेने हैं। इसके बाद आपके लिए ऐसे ही करना है, एकदम बिल्कुल फटाफट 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 ऐसे कुछ नहीं करना, जैसा कि मैंने आपको दिखाया वैसा ही करना, स्लोली स्लोली, और थोड़ा सा होल्ड करना है। जैसे मैं अभी रुका हुआ हूँ, 5 से 6 सेकंड तक होल्ड करना है। चलिए मैं आपको सब रिपीट करा देता हूँ कैसे मैंने कौन-कौन सी एक्सरसाइज की है। तो सबसे पहले एक एक्सरसाइज ये थी और इसको करने के बाद एक एक्सरसाइज ये थी। इसमें भी मैंने आपको बताया, अगर आप समझ नहीं आए हो तो अब एक बार डेमो देख लीजिए, अन्यथा आप वीडियो को पीछे जो है प्रीवियस करके देख सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन को ऑल पे दबाइएगा। मैं ऐसे ही यूजफुल कंटेंट बनाते रहता हूँ। आई बटन पे आप वीडियो देखिए, ऐसे ही सारे वीडियो आपको स्पाइन से जुड़े, सर्वाइकल से जुड़े मिल जाएंगे। सारे कंटेंट बना रखे, बस प्ले लिस्ट को देखने की ज़रूरत है, ऊपर जाके आप देखिएगा। मिलता हूँ मैं किसी वीडियो के साथ में। वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताइए, अपनी प्रॉब्लम को बताइए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। अपना रखिए ख्याल।